तो आज का वीडियो देखने से पहले आपको मेरा एक वीडियो जरूर देखना पड़ेगा जिसका नाम है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन, ठीक है। वो वाला वीडियो जरूर देखना क्योंकि उससे आपके ग्राफ के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो को। क्वेश्चन में कहा गया what is the quantity which is measured by the area occupied below the velocity time graph, ठीक है। आपको एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अच्छा, मैंने एरिया निकालना सिखाया हुआ है उस वीडियो में, तभी मैं कह रहा हूं कि उस वीडियो को एक बार आप देख लीजिए, ठीक है। चलिए अब देखो कैसे मैं बता सकता हूं। मान लो आपको ये लाइन दी गई है या फिर कुछ ऐसी लाइन दी है स्ट्रेट। देखो केसेस तो बहुत सारे बन सकते हैं, पर मैं एक केस ले रहा हूं जिसमें ए लाइन है सिर्फ, ठीक है, ये लाइन है। अब ये जो लाइन है इसने कहा है जो इसके अंडर एरिया कवर हो रहा है, ये एरिया कवर हो रहा है, ये हमें कौन सी क्वांटिटी देता है। इसका क्या मतलब है, देखो अब एरिया हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ को कैसे फाइंड करते थे। अब अगर आप इस फिगर को देखो तो ये कुछ राइट एंगल ट्रायंगल की तरह लग रहा है, बिकॉज यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल है। तो area under velocity time graph क्या होगा, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, हाफ इंटू बेस, बेस है आपका ये मतलब time into height, half into base into height, height मतलब ये, अब ये हाइट जितनी होगी उतनी वेलोसिटी होगी, तो वेलोसिटी, ठीक है। अब देखो हाफ तो चलो हटा दो, ये तो फिलहाल के लिए मैग्नीट्यूड है, हमें खाली क्वांटिटी बतानी है। तो टी क्या है आपका, टाइम को हम किस चीज में मेजर करते हैं, सेकंड में, वेलोसिटी करते हैं मीटर पर सेकंड में। तो सेकंड से सेकंड अगर हम काट दें तो खाली मीटर बचा है। तो मीटर क्या है आपका, अब मीटर में हम किस चीज को क्या कहते हैं मेजर करते हैं, या तो डिस्टेंस को करते हैं या डिस्प्लेसमेंट को करते हैं, ठीक है। तो area under velocity time graph हमें देता है डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। दैट इज योर क्वेश्चन, इतना इजी सा क्वेश्चन था। चलिए।